गुड मॉर्निंग टेंथ क्लास आज हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो महिलाएँ एवं पाँच पुरुष एक कसीदे के काम को साथ साथ चार दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि तीन महिलाएँ एवं छः पुरुष इसको तीन दिन में पूरा कर सकते हैं कह रहा। तो ज्ञात कीजिए, इसी कार्य को करने में एक अकेली महिला कितना समय लेगी, पुनः इसी कार्य को करने में एक अकेला पुरुष कितना समय लेगा। क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन देखिए, दो महिलाएँ एवं पाँच पुरुष एक कसीदे के काम को सात सात चार दिन में पूरा कर सकते हैं। ठीक है, कुछ महिलाएँ हैं, महिलाएँ कितनी हैं? दो हैं, और कुछ पुरुष हैं, पुरुष कितने हैं? पाँच हैं। वो दोनों मिलकर एक काम कर रहे हैं, पर्टिकुलर कौन कितना काम कर रहा है हमको मालूम नहीं है। माना महिलाएँ जो हैं कितना कर रही पहले एक्स भाग कर रही हैं या एक्स दिन कर रही हैं, और पुरुष कितने दिन कर रहे हैं? वाई दिन कर रहे हैं। एक महिला कितना कर रही है हमको मालूम नहीं है। तो जहाँ पर ऐसी सिचुएशंस आती हैं उन क्वेश्चंस को कैसे करते हैं मैं आप लोगों को बता रही हूँ, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। प्रॉब्लम आप लोगों को भी हो रही होगी समझने में, जितना स्कूल में हम आप लोगों को क्लियर कर पाते थे उतना वीडियो से नहीं हो पा रहा होगा, लेकिन करना है, है ना। तो इसलिए जब मैं आप लोगों को बता रही हूँ थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, अगर समझ में नहीं आएगा तो आप मुझसे फिर से पूछ सकते हैं क्वेश्चन। ठीक है, क्वेश्चन है हमसे कह रहा है कि <clears throat> दो महिलाएँ एवं पाँच पुरुष एक कसीदे के काम को सात सात चार दिन में पूरा कर सकते हैं। कितनी महिलाएँ हैं? दो महिलाएँ। मैं बार बार रिपीट इस कर, इसलिए कर रही हूँ ताकि आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आ जाए। दो महिलाएँ एवं पाँच पुरुष एक कसीदे के काम को सात सात चार दिन में पूरा कर सकते हैं। तो हम इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, माना क्वेश्चन को कैसे करेंगे देखिए, माना एक महिला एक कार्य को, एक कार्य को एक्स दिन में ख़त्म करती है, ख़त्म करती है, ठीक है। एक महिला एक कार्य को कितने दिन में ख़त्म करती है? एक्स दिन में। इसी प्रकार एक पुरुष, पुरुष एक कार्य को वाई दिन में खत्म करती हैं या पूरा करती हैं, जो भी लिखेंगे आप लोग, ठीक। अब आपसे कह रहा है महिला का एक दिन का कार्य, जैसे मैं आप लोगों से कहती हूँ कि हमारे घर में कोई काम चल रहा है, ठीक है, काम क्या चल रहा है, हमने एक दीवार बनवानी है, वो दीवार एक आदमी चार दिन में पूरा कर रहा है। कितने दिन में पूरा कर रहा है? चार दिन में, ठीक है। एक आदमी चार दिन में पूरा कर रहा है, तो एक दिन में उसका कितना भाग करेगा?
मालूम नहीं है, लेकिन मालूम है। कैसे? जब एक काम को वो चार दिन में कर रहा है तो एक दिन में उसका एक चौथाई भाग करेगा। उसी प्रकार एक महिला एक काम को एक्स दिन में कर रही है तो एक भाग कितने दिन में करेगी? वन अपॉन एक्स पार्ट करेगी एक दिन में, है ना? तो इनकी हम क्या लिखेंगे? महिला का एक दिन का कार्य, इसलिए महिला का एक दिन का कार्य, एक दिन का कार्य बराबर कितना हो जाएगा? वन अपॉन एक्स। आया समझ में? मैंने कहा ना, जैसे हमने एक घर में एक मजदूर लगाया है, एक लेबर लगाया है, वो हमारी किसी दीवार को चार दिन में पूरा कर रहा है, ठीक है? तो मैं आप लोगों से कहती हूँ कि एक दिन में कितना करेगा? तो एक बट्टे चार भाग करेगा। उसी प्रकार एक महिला द्वारा एक दिन का कार्य कितना हो जाएगा? वन अपॉन एक्स। टोटल काम वो एक काम को एक्स दिन में कर रही थी तो एक दिन में कितना करेगी? उस काम का एक भाग करेगी, यानी कि वन अपॉन एक्स जितने दिन में कर रही थी वो कहाँ जाएगा? उसके अपॉन में। इसी प्रकार यहाँ पर आ जाएगा पुरुष का एक दिन का कार्य, पुरुष का एक दिन का कार्य, एक दिन का कार्य बराबर कितना आ जाएगा? वन अपॉन वाई। अब हमारे पास थे कितनी महिलाएं थी? दो महिलाएं, और कितने पुरुष थे? पांच पुरुष थे। तो दो महिलाएं यहाँ पर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कुल काम को चार दिन में कर रहे थे तो उसका एक चौथाई, तो एक दिन में कितना करेंगे? एक चौथाई भाग करेंगे, यानी कि two upon x plus three upon कितने हैं, सॉरी पुरुष कितने हैं? फाइव, तो five upon y equal total मिलकर चार दिन में करते हैं, हम एक एक दिन का निकालें तो वन अपॉन फोर आ जाएगा। कहाँ से समझा गया होगा ना? इसको आपने क्वेश्चन नंबर क्या मान लिया? फर्स्ट। अब सेकंड कंडीशन में दूसरी दशा में या क्या इनकी यहाँ पर सेकंड कंडीशन लिखेंगे, तो सेकंड कंडीशन, सेकंड कंडीशन में क्या हो जाएगा? कितनी महिलाएं हैं? क्वेश्चन को देखिए, कितनी महिलाएं हमसे कह रहा है, जबकि तीन महिलाएं, तीन महिलाएं एवं छह पुरुष, कितनी महिलाएं हैं? तीन महिलाएं एवं छह पुरुष, इसको तीन दिन में पूरा कर सकते हैं। तो इसके लिए सिचुएशन क्या बन जाएगी? Three upon x plus six upon y equal कुल भाग, कुल काम का एक भाग करें तो वन अपॉन थ्री, ये इक्वेशन नंबर क्या हो जाएगी? सेकंड। अब यहाँ पर हमारा क्या बन रहा है? रैखिक समीकरण नहीं बन रही है। तो रैखिक समीकरण बनाने के लिए क्यों नहीं बन रही, कैसे नहीं बन रही, देखो यहाँ देखिए आपका एक्स और वाई वाली वैल्यू डिनोमिनेटर में आ रही है, अर्थात उसके अपॉन में आ रही है। तो हम इसको क्या करेंगे, माना वही वन अपॉन एक्स को हमने क्या मान लिया ए, और वन अपॉन वाई को क्या मान लिया बी। तो पहले वाली इक्वेशन में क्या आ जाएगी, two a plus five b equal one upon four. दूसरा यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा, देखो three a plus Six B equal one upon three. अब मैंने देखा ए वाला भी यहाँ पर बिल्कुल इक्वल नहीं है और बी वाले भी इक्वल नहीं है। तो हम इसको सब्स्टिट्यूशन मेथड भी कर सकते हैं, जिसको हम प्रतिस्थापन विधि कहते हैं, या विलोपन विधि से करते हैं, एलिमिनेशन मेथड, या आप इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन अर्थात वज्रगुणन विधि से भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगर मैं इसको सब्स्टिट्यूशन मेथड से करती हूँ तो टू ए इक्वल ये फाइव बी था, इधर two A plus five B equal one upon four था, प्लस है तो इधर आके क्या हो जाएगा माइनस, या एलिमिनेशन से अगर करते हो तो इक्वेशन इसको इसको इक्वेशन नंबर थर्ड और इसको इक्वेशन नंबर क्या बना फोर्थ। इक्वेशन थर्ड को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री से, और फिर उसके बाद थ्री से इसको मल्टीप्लाई करूँ तो कितना आएगा सिक्स। अब यहाँ सिक्स आ गया तो इसको मैं क्या बनाऊंगी सिक्स, तो इसको सिक्स बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे टू से, ठीक है। और फिर इसमें से इसको क्या कर देंगे माइनस कर देंगे। Equation three multiplied by three minus, minus भी कर रहे हैं तो साथ ही माइनस भी कर दिया मैंने। इक्वेशन फोर्थ को किससे मल्टीप्लाई करेंगे टू से, तो कितना आएगा थ्री टू जा six A plus three five जा fifteen B equal three one जा थ्री, तो थ्री अपॉन यहाँ देखिए थ्री वन जा थ्री, तो थ्री अपॉन क्या जाएगा आपके पास फोर। ध्यान से देखिए थ्री वन जा थ्री, हर में गुणा नहीं करेंगे केवल अंश में गुणा करेंगे, तो थ्री वन जा थ्री, थ्री अपॉन क्या जाएगा आपके पास फोर। दूसरी इक्वेशन को हम टू से मल्टीप्लाई कर रहे थे तो इनकी कितना आएगा पर six A, six A plus two six जा twelve, twelve B equal two one जा टू, टू अपॉन थ्री। अब माइनस करना है तो माइनस करने में साइन बदल जाएंगे, माइनस प्लस का क्या हो जाएगा माइनस, और यहाँ पर भी क्या आएगा माइनस, इससे कट गया। फिफ्टीन में से ट्वेल्व को माइनस करो तो कितना आएगा यहाँ पर three B equal three upon four minus two upon three, ठीक है। अब हम इनका एलसीएम ले लेंगे, यहाँ पर एलसीएम लेना आप लोगों को आता ही होगा, ट्वेल्व आ जाएगा तो फोर से ट्वेल्व को डिवाइड करो थ्री, वो थ्री से इंटू जाएगा, कितना आएगा यहाँ पर थ्री इंटू थ्री माइनस, फिर यहाँ पर कितना है थ्री फोर जाए ट्वेल्व, तो टू इंटू फोर हो जाएगा इक्वल थ्री थ्री जा नाइन माइनस फोर टू जाए एट अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। तो इनके हमारे पास यहाँ पर क्या आ गया three B equal one upon twelve, nine में से एट माइनस किया तो कितना आएगा वन अपॉन ट्वेल्व, तो बी इक्वल ये थ्री अपॉन में था इंटू में था, इधर का जाएगा इसके साथ अपॉन में, अपॉन में जाके इसका इंटू हो जाएगा तो बी इक्वल कितना जाएगा one upon thirty six. B का मान ज्ञात हो गया। अब बी का मान इक्वेशन थर्ड में रखने पर, तो थर्ड में रखने पर हमारे पास क्या आएगा देखिए यहाँ पर two A plus five B equal one upon four है ना, तो two A plus five into B की जगह कितना आया बेटा अभी one upon thirty six equal one upon four, तो two A plus five one जा five upon thirty six equal one upon four. यहाँ तो समझ में आ गया होगा ना। अब अब क्या करेंगे हम, देखिए यहाँ पर कितना आया था हमारा value two A plus five upon thirty six equal one upon four, तो two A Equal one upon four minus कितना हो जाएगा? Five upon thirty six. Two A equal LCM ले लीजिए, यहाँ पर कितना आएगा? थर्टी सिक्स, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स और यहाँ पर फाइव, तो टू ए इक्वल नाइन में से फाइव को माइनस कीजिए, four upon thirty six, four one जा फोर, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, तो two A equal one upon nine, तो A equal one upon nine into two करना तो वन अपॉन एटीन आ गया। ठीक है, अब हमने ए और बी की वैल्यू नहीं याद करनी थी, हमने ए को क्या माना था, याद होगा आपको, A equal one upon X equal one upon eighteen, तो एक्स इक्वल कितना आ गया एटीन, ये इसके साथ जाएगा और इसके साथ, ठीक। और बी इक्वल हमने क्या माना था वन अपॉन वाई, और वाई की value one upon Y, B B की वैल्यू हमारे पास कितनी आई थी वन अपॉन थर्टी सिक्स, तो इनकी ये इसके साथ जाएगा, ये इसके साथ, तो वाई इक्वल कितना आ गया थर्टी सिक्स। इसका मतलब ये हो गया कि एक महिला उस कार्य को अट्ठारह दिन में पूरा करेगी और एक पुरुष, यहाँ पर लिख देते हैं एक महिला, एक महिला उस कार्य को, उस कार्य को अट्ठारह दिन में पूरा करेगी, अट्ठारह दिन में पूरा करेगी, और जबकि, जबकि यहाँ जबकि नहीं लिखो, एक पुरुष उस कार्य को छत्तीस दिन में पूरा करेंगे, छत्तीस दिन में पूरा करेंगे। तो ये आपका क्या हो गया आंसर। ठीक है, तो इतना काफ़ी है, फिर मैं एक क्वेश्चन और बताऊंगी बाद में।